आपने मन के बुद्धी के दीपुक से मुराद है हम आते हैं और हमारे मान के अंदर बुद्धी के अंदर तर सीम जागृत की पेला होती है और हमें उसे लाभ होता है यहूं सैच गर्त शंग करते हैं वुद्धी के अनों से किर्पा है साथ संग से जो लाभ होना चाहिए हमें प्राक्ट हो रहा है तबी हम एकत्र होते हैं और सच्छंग की में में तो शास्त्रम बहुत कहीं गई है सच्छंगिती किम नग करोती हूं साम सच्छंगिती से मुलिश की अंदर बहुत से गुना जाते हैं क्या नहीं आते हैं हम सच्छों में आते हैं हमां तीन चीजें पर्तिक शुरूत में प्राप्त होती हैं एक ज्ञान दूसरी भगति और तीसरी क्रिपा हमसे पनिलवग करते हैं सब्सक्राप्त होती हैं ज्ञान भगति और क्रिपा प्रूंतु सच्छंग के विल इतना ही नहीं कि हम जो यहां कर रहे हैं या बाहर के सच्छंग करते हैं सच्छंग के पिलास्वी बहुत बड़ी है सच्छंग में आया है कि सच्छंग या सच्छंग कहो उससे मिलुशी की या किसी चीज़ की चार गतियां होती है दुष्टान देते हैं एक बूंद उपर बारिश की जिर्थी है अगर सीपी के लूं में पढ़ जाए तो वो मोती बन जाती है कि उसको सीपी के सच्छंग मिला और अगर कमल के फूर पत्ते पर या और किसी पत्ते पर पढ़ जाए वो मोती जैसी बन जाती है मोती होती तो नहीं मोती जैसी दिखाई देती है यह दूसरा है उसका रूप चार भरूप होते है उसी बन का मोती बन जाना उसी बन का मोती जैसा दिखाई जैना अंदर कुछ नहीं और उसी बन को गंदा हो जाना और उसी बन का मिट जाना यह तो बूद है एक आत्मा भी शुशा उपर से उतरती है वो भी शुशार भी आती है तो उसे यह दिखाई रूप होते है एक मोती जैसे बन जाती है एक मोती जैसे दिखाई परती है और एक मरीन हो जाती है एक देश्ट हो जाती है वह आत्मा अब संगित का असर है तो श्रीपी के में पड़ी दो पहली संगत उसको यह मिली, तो आत्मा को जीव को पहली संगत उसकी मा मिलती है, अब यह मा का फड़ी है कि उसको मोत्ती बिनाए अच्छी संगत देखा, पहली संगत बही होती है। अब निशी के शास्टे कहा कि माता के मन से सिंतान का मन बनता है और माता के श्रीव से सिंतान का श्रीव बनता है। माता का मन अच्छा होना चाहिए अच्छा करें और श्रीव को भी अच्छा बनाए जैसा मन होगा जैसा श्रीव होगा वैसा ही उस नहीं आत्मा का श्रीव और मन बनेगा। हमारे आपकी माता माता दर्म पत्नी जी अपने बनेगों को कहते से लेखो तुमारे शामने भगवान के शित्तर होने चाहिए हैं। उसके देखती रहो। मन और श्रीव और श्रीव का ध्याने लिखो। पहले संदर तो मा की होती है ना। मा की जो वाज मा सुनती है बच्चा सुनता है जो मा देखती है बच्चा देखता है जो मा खाती है बच्चा खाता है। दिश्टान थे, अब मन्यों ने कहा युद्ध की कला सुखी थी, जनम से पहले ही तो सीखी थी, तो इसलिए पहले संगत जो जीव को मिलती है, वो सत संगती मिलने चाहिए, यह नहीं कि उसे बूंड की तरह जो मिट्टी में गिरकार मेलीन हो जाए उस तरह की, उसको ऐसे संगत में चाहिए, जो मुलती बने, और उसके लिए माता, माही पहली संगत है, और माह कई वरिष्टा कुछ की संगत करती रहती है, जब बच्चा बड़ा होता है, तो चार चीजे माह ने सखलाने होती हैं, जो अच्छे जाना हैं, एक उसको धर्म, दूसरा नीटी, तीसरा उसको शरीर के स्वस्त रखने के लिए, और चोटा उसको काम करना, तो तो उसक्षा संगत में लेगे ना, नहीं तो संगत क्या है, पिसी खला रहे हैं लेगे संगत क्या, उसको उससे पहले, जब ना ये चार्जें नहीं होती, बच्चा नहीं करना हो सकता, तो माह का दूद पीता है ना, उस दूद से उसका शरीर भी बनता है, उसकी मान भी बनता है, ये न समझे का मान भी बनता, अमके तन्दीद भी लिया, शरीरी, दूद जब पीएगा, आज तो डाक्टर भी रहते हैं, दूद माह कहीं होना चाहिए, और ये हमारे समस्कृति की नीती है, ये दूद उसे मान भी बनता है, ये को वल्द बात नहीं थी, जब एक राजबूत को कोई लर्कारा जाता था, तो कहता था, जानते हो मैं क्षितरानी का दूद भी आ है, कि मेरे अंदर में भी इसता है, जो इस मान के दूद में है, तो कहां से आई, मान भी बनता है, इस चीज़ को तो ग्यान नहीं समझ सकते हैं ना, जिसने नहीं समझ पाते हैं, तो उस वकित भी मा के अच्छे विचार होने चाहिए, अच्छा भोजन होने चाहिए, तभी वो बच्चा जो है, अच्छा मुति बनेगा, और उसके बाद जब बच्चा बड़ा हो जाता है तो उसके माँ की संगत हो जाती नहीं उसके और संगत कोई है नहीं तो उसको माँ की संगत है उसको माने चार चीज़ें सिखलानी है धर्म सिखलाना है नीती सिखलानी है कर्म सिखलाना है और श्रीर का पोशन सिखलाना है अगर छोड़ देने जाओ जो मर्जय करो तो इस संगत क्या हुई वो सीपी नहीं है वो मा सीपी नहीं है वो या तो एक कंबल का पत्ता है और या मिट्टी है तो क्या सिखला है धारम किस्ता सिखला है मा जब धारम सिखलाने के जब मंदर जाए बच्चे को साथ ले जाए भगवान की मूर्थी दिखला है माता टेके बच्चे माता टेके मा धारम की पुष्ट के पड़े उसमें जब भगवान की चित्तर हो वो दिखला है यह भगवान की चित्तर है ये सारा रूप दिखला है बच्चे को दर्म को पदा लगेगा और दिन प्रति दिन जब ऐसा बच्चा देखेगा इसके मान पर वहीं छिर्षार प्चुरेगे और जब बड़ा हो तो वहीं कथाय सुना है बच्चे कहाने सुनना चाहते है तो वह धार्मिक कथाय सुनाए और बच्चे को अपने साथ पूजा करना से खलाए तो धार्मिक शिक्ख्या तो इस पर कार होगी न ये धार्मिक भीक्या कर जो अरम होता है वह तो मा से शुरू होता है और शारा जीवे ये मा से शुरू होता है और बच्चा और समझधर होता है उसको बेवार सिखलाती है नीती सिखलाती है उसके गुरुना सीखता है क्या शब्द उचार्म करने है क्या करना है जी करके पुकारना है बड़ा भाई है उसको भाईया जी कहे पिता के पैरों को स्पर्श करना सुखलाए हमारी जरुक है नीती है छोटे बच्चों से प्यार करना सुखलाए बड़ों का आदर करना सुखलाए बड़ा बार से आए उसके चरु स्पर्श करे यह सब नीती है ना बच्चे का करेक्टर बन जाएगा कोई छोटा बच्चा है तो उसके पास और कोई खिलोना है तो उसके छोटे बच्चे को इसको दो ये बेबी है जो बच्चे छीनते हैं उसको सिसला है इसको देना है उसको छोटों से प्यार करना बड़ों का आदर करना उनको जी करके पुकारना और अपने बड़े भाई के बढ़िया कहना उसके भी पैरों को स्परिश करने बचा को पैरों को स्परिश करना ये एक नीती इमान सिखला सकती है और ये शीख जाए तो समझो के परिवार के अंदर एक मोती आ गया और बच्चे को उसके शरीर के बारे में उसके ताकि जिससे शरीर अच्छा हो सात्रिक भोजन और समय पर भोजन करना से आदे डाले बच्चों के में मैं होता है कि हर वक्त खाते रहते हैं प्रिश्राव हो जाते हैं जो वक्त पर खाएगा उसको तो उसके शरीर फीक रहेगा जो वक्त पर ने खाएगा चाहिए कुछ भी खाएगा उसके शरीर ठीक ही रहेगा जिन गरीब बच्चों को वाम खाने को मिलता है बीच-वीच में आलोक की मिलता है वो तो ठीक रहते हैं और जिन बच्चों को हर यह मान ने का तुम खाते ही कुछ ही और खाओ वो बिमार रहते हैं क्योंकि शुरीर तो वकतमा गज़ते है तो इसलिए उसको शिरीर के लिए खाने की आदते फिर उसको छोटे बच्चों को जो जयाया हम करने चाहिए छोटे बच्चों को मालिश करने चाहिए ये सारा काम उसकी शिरीर के लिए उसको किया जाए उसको सिखलाया जाए, तुमने ये करना है, हैबिस डाले तो ये शिरीर के लिए होती है फिरे अच्छी आत्तें डालें अच्छार पांच साल का बच्चा है आत्तें पढ़ जाएंगे बच्चे से काम लिया जाए अपना काम खुद करना सिखलाया जाए ये नहीं कि इसको काम करके ही सारे देने है जब इसके हाथ और पांच है तो इसका परियोग करे अपने जो बस्त चीज़े हैं खुद सिंबाल के रखे अपने स्थान के खुद सिफाई करे बच्चा करना चाहता है बच्चे तो बंदर की तरह होते हैं कुछ करना चाहते हैं पर तो उसको ठीक ठंक से आथे डाले तो इसका करम करने की आदब डालने चाहिए और इस तरह जब और बच्चा बड़ा हो जाता है तो जो और काम है लड़किया है पुसकरियों उनको सोरी का काम सिखलाए जाए उनको जाड़ करना घर की सिखलाए जाए जाए कप्ड़े दोने सिखलाए जाए जाए इतने काम है तो करम भी सिखलाने हैं न बच्चे को करम ना सिखलाएंगे ना दर्म सिखलाएंगे ना नीती सिखलाएंगे ना शिरीर का सुलाएंगे ना कोई करम करना सुक्याएंगे तो बच्चा क्या बढ़ेंगा कुछ निए पर कल्चिर बच्चा तो वही होता है जिसको इसारी चीज़ें आती है कुछ लिए माँ का जो रोल है तो साथ सांगे सबसे पहले है और सबसे बड़ा है साथ साथ माँ का रोल तो समाप्द होता ही है लेकिन बाब का रोल भी साथ चलता है चार संगति चाहिएं बच्चे को इस तो वो चार है ना चार संगति एक माँ की एक बाब की एक टीचर की और एक मित्रों की मैं चार संहिंटी अच्छी होनी चाहिएं जोंसे कुछ मिले तो बाब की संहिंटी जो है वह भर भुर है बाब में उचार जीओं को सपलाई बच्छे को धर्म की तर्फ लगाने के लिए बच्छे को अच्छी सफंगों मिले जाएं जो कि लोग अब आइट करते हैं पहले से जहां धर्म के उपदेश हो कुछ ग्यान मिले वहाँ ले जाएं अपने साथ ले जाएं यह नहीं कि बच्चे ने स्कूल जाना है या बच्चे को टूशन जाना है यह वो अपनी जगा और यह अपनी जगा उसका महत्व उसे कम नहीं अधिक है बच्चे को जो जग्ञान मिलेगा सतवचंगम्यान का है जो उसको धर्म की बाते मेलेंगी यह तो वहीं मिलेंगी नå और फिर बाप धार्मिक कुष्ट के लेकर बच्चे को पढ़ाये बच्चे से सुने तो उसका अपनी धर्वा का पता लगी है हमारे धर्वा कितनी गुष्टकी है दिनका कोई इसाब भी नहीं है हमे वो चीज़े पढ़ानी है बच्चा यह जब पढ़ेगा अपने धर्वे के महापुरुशों की जीवनिया और इनके जो गुन्स है आए तो जरूब बगत और परशिराम और अरिश्चिंदे इनके लामे जो भूल चुके है न क्योंकि इनको यह फरज किसका है यह मा और बाप का फरज है धर्मी शिख्या देना घर में इनका फरज है कि धर्म की बातें से खलाएं धर्म के स्थानों पर ले जाएं और मा का बाप का और भी फरज होता है कि जब बच्या बड़ा हो जाए और मा का भी फरज होता है वो शारी बिता ही जाएं नीती की बात कि लिटे का अच्छे श्थानों पर ले जाएं जहांपर कि वो उसको सब बितास का पता लगे सदाचार का पता लगे तब ह Rica सदाचार बनेगा द़ों का आदर करना अपनी बजरुर्गोлем का आदर करना यह बाप का काम है उसको शुकलाए परवारों में जाकर आपकी विज़त करे और फिर बाहर की नीती कभी शुकलाए कि देखो शिल्षार अलक कैसा है यह बाप यह बाप का काम है तो बाहर ठाके लोगा जाते हैं उसको श्यार करना पड़ता है आपको कहानी सुनाय करते हैं देखो लोग की साथ ठकते हैं और यह आम है आज को और बढ़ता जाए जाता है वह कहानी उसमेकार है कि चारे मुलक पंद दुप थे तो यह मैं कहा कि अब हमारे कैसे जैने ना पढ़े लिखे हैं कुछ नहीं है खाना पीना चले जैसे आज बहुत सब आहना और बन गए दोती कुपरा कुप परना ले लिया वो ले लिया राएंगा तो यह घ्राजा की चले के पास जारू पंद बन कर कि सरकार हम मैं पतर लगा है आप के उपर कष्ट आने वाले हैं हम जो थी हैं हम अपको पूजा करेंगे आपको जब करेंगे राही अच्छा तो मुझे अपने आपी ब्रामन में लिए तो पूजा आता जाता कुछ नहीं था जो खा देना था तो हमें आसल लगा दो जी हम लोगत पर ही खाते हैं और बस हम सहरों आपके लिए पाट करेंगे बैठ बेचारों अब सोचे कि क्या फंस तो गया है राजा भी मान गया अब करें क्या ना मंतर आता है ना कुछ जी कहला है तो बैठे सोचा एक लिए सोचा अच्छा तो जाजा आते राजा, जाजा बढऄ तो विए खंट या कर रहा है मूझे भी मुझे कुछ आसा हम मैं बैठे से गा प्रफॉच जो जबर Стु आकट जो, जो मैं गयता हूँ, उसको जबरा पाटे हूंगे और देखो बूख है कहां तक चलता है आज कल तो आम है ना इन चीज़ से बचने के लिए खिक्षा देते हैं बज़रूगी और तीसरे बैटर बोग मैट या करो उसको बड़ा कि आया कि देखो जी कार क्या रहे हैं आग को देखेगा तो क्या कहँगा तो वह नहीं कहा लगा ये कब तर चलेगा ये कब तर चलेगा ये कब तर चलेगा ये कब तर चलेगा वह नहीं कहा चलेगा उसका मंदरी बन गया अब क्या ये मंदरी हो रहे है तो चलो तो वो कहे लगा यह पूर्ण लेगा जब तक चलेगा तब तक से जब तक चलेगा तब तक से उसका जमणतर बने गए। इस तरह नीटी की बात तो रोती हैं, जो कि अगरे शोपी सी चानके बच्चों के समयाएं कि असम साहर में दोखा बहुत है, और दोखे से बच्टने की भी जुरूरत है, आज आते हैं धरों में, आपके हम सोनने का दूनों सोना करा दें कि मारपाद गुरू का शीरवाद है, ठाके ले जाते हैं, एक इस तोरे जुनों के इस बात है, अपने जान का लेदी जा रही है, यहने कड़े-कड़े पहने हुए हैं, इसे साइकल आया, मामजी, मामजी, आपकी दोती की शादी है, मैं अभी घर गिया था, और लोगा आप बढ़ार गे वें, तो मैं सुन्यारी कि दुकांश आया हूँ, और मैंने उसके दिया एक कोड़े बिनाने के लिए, तो कहते हैं, कि मैं दूनों ना, तो मैं गिया था, कि आपका नूनों ना लाओ, यह आप में दो, मैं यह निमून पता होता है, सुझे कभेगा, दोने दे लिए, लिया अरोगायब, और मा में बढ़ीक दी रही कोड़े आप देगा, ऐसे दिकों इनसे बचना है, यह नीती की बातें भी माबापको, बच्छों को सिक्रानी हैं बचने के लिए, और रिष्टे के नीती की बातें हैं, लेकर आपको बच्छों को अच्छी संगत मिलेगे, अगर को संगत मिलेगे, बाहर को संगत मिलेगे, अब बच्चे को शुरीर भी बच्चे का बिनाना है जो अच्छी मावाब हैं बच्चे है बच्चे को सुबा अपने साथ गुमाने ले जाते हैं आश्रम करने लाते हैं बच्चा सोया रहा है तो उसको जगाते हैं यह नहीं कि तुम रात को देश तक सबों सबाब बर उठी ले उसको अच्छी आदितें डालनी हैं उसको यह बातें मतलानी हैं देखो कि मीटी क्या कहती है अरली टु बैड़न अरली टु राइस उसके बाने बठाओ कि जल्दी सोगे और जल्दी जाओओगे तो तुमारी बिद्दी भी ठीक रहेगी और तुम बढ़ भी सकोगे कमाय भी अच्छी कर सकोगे यह जब माने बैठ जागा तो बच्चा भी करेग अरकर नहीं तुमारी हमत्याने दो बई तक बड़ रोड़ आस उसका दिमाग ऐसे बन जाएगा और बच्चे को यह तरीके से समयाना होता है मैं एक बार चार्ट लिख रहा था कुझे जिस्टी चार्ट लिखते हैं तो पीता यहां क्या लिख रहे हो यह मैं जो कहते हैं ल बहुत हैं और लियाकत पैदा नहीं करते तो उससे कुछ ही बनेगा मेहनित करो और तुम्हें कुछ प्रास्ट लिख कर सकते हो जो समयाने से इस तरह कि बच्चों को शिक्षा हम तेशकते हैं बातों बातों में कहानी उस वादा ताकि वो शिक्षार के अंदर दो खाना खा और अपने शरीर को ठीक रखें समय का बंदन कि किस समय हम क्या करना है घर में टाइम टूल बिनाएं बच्चों का है बाप का काम है अच्छी बुष्ट में लागे दे उसे डिश्काश करें यह बाप को संगत होने जाए आयोगे हम नहीं करते तो उसे बच्चों का उपर प अश्किन वे जो संगत होती है वो टीचर की ओती है आई चीचर का इस फ्रफियर की संगत में यह सब को शना चाहिए कि यह नहीं कि अपने किताब ही बढ़ानी जो सब जर पढ़ाना है यह तो पढ़ानी है लेकिन अच्छी टीजर जो होते हैं वो बच्चे को इन चारों चीज़ों का उपदेख देती हैं कि देखर तुम ने अपने जीवोने एक टाइम सों के मताबिक दरना है वक्त पर पढ़ना वक्त पर खेलना वक्त पर है और स्थ कुष करना ku work while you work and play while you play दोने काम करना है समरे पर खेलो भी स्राप पड़ो भी टाैम सिर्व बिनाओ अपना और यह उद्को किताबी ग्यान के लावा दूसरा ग्यान भी देते हैं यह नहीं जो किताब मैं बस्तों कोटाला रो यह तुम ग्यान हो तो यह क्या बनेगा उसको अगर इदर दुनिया का और ग्यान ना हुआ तो वो कहां से बना टीचर से मिल गया है तो उसको उसके ज्ञान के बिद्धी करें उसके स्वास्ति के बारे में बतलाए और उसको बिभार के बारे में बतलाए यह देखो तुम कर जाओ तो उसकी देख ना चले जाओ पूश के जाओ मैं आंधर आ सकता हूँ जा जिस पहले जाओ, पहले उसको नमस्ते करो, फिर बात करो, शुष्टा और कहीं जाओ तो धक्यमक्य मत करो, लाइनों में खड़े हो जाओ, यह सब तुझे टीचर्स का फर्ज़े सिखलाना. पराने जमाने में पराने काल में टीचर्स शिखलाया करते थे, वो अपने पढ़ाई भी पूरी करते थे, यहनिके जितने पढ़ाई करते थे, कोर्स रहते नहीं थे, कोर्स थोड़ी होते थे, तो ठीक है, हाल ज्यादा होते हैं, लेकन वो अपना पूरा करते थे पढ़ाना, और बच्चेवों को बहुत बतन से उलाते थे शरीर के बारे में भी, सिमाज के बारे में भी, मेभार के बारे में भी और दूसरे की subject के बारे में जो उसको जूरत होती है इस teacher का यू फ़रेड या है कि आपने subject करते हैं तो बच्चों को पढ़ाए मैं भी तो टीचर हूँ थ्रू आउट गामी सब बैठे हैं और भी हमारी ट्स्टूर्स आते रहते हैं जो टीचर को खास अच्छी चीज़ लगे वो बच्चों को पढ़ाए दखलाए जहां भी रहा बच्चों को योगी से खलाया अगर तीच सारीश के हैं तीच सारीश के हैं तीच सार में आजारों बच्चों को जो खलाया धर्म खलाया उसका नतीज़ा क्या हुआ है कि वो आज भी वो जो बड़े-बड़े हो गए उतर लगेगे हैं अनेकों हैं जानीशा भी तो यूग पहले वाईशी सीखा था मुझा स्टूड़न्ट अब भी डाक्टर नील में आये थे जब फर्स्ट इल में धर्म साद मेरे पास पड़ते थे तो तब उन्हें यूग सीखा स्वामी जी के पास में धर्म सिखलाने के लिए रिशिकेश भी ले गया इनको और आज वो एक बहुत काबल प्रिस्पल लेटायर हुए हैं और यूग का प्रशार भी करते हैं हर तरह से उनके धार्मी के हैं मेंडी के अंदर उनका प्रतिष्टा है कि एक दर्मात्मा बेखती है और ग्यानी बेखती है क्या हूं किस्टा एक टीचर ले टीचर का फर्ज है कि बच्चे को केरियर सिधा करे ये बड़ा फर्ज टीचर का अगर ये टीचर ना सिखा सेगा माँ बाप के अंदर वो सब के अंदर ना समय होता है उनका अपना फर्ज है ना इनकों अंदर वो ग्यान होता है लेकिं टीचर के अंदर ग्यान ज्यादा होता है गाइडन्स तो टीचर देनी होती है माँ बाप बच टीचर के हवाले का देते हैं अगर टीचर से ये इलोट करो ये करो गाइड डिया पड़ो गोटा लगा लो ये कॉश्चन है, ऐसी कॉश्चन है ओए पास बाप से अगर टीचर ऐसर टीचर अपना फरज नहीं करना है, माँ का अपना फरज नहीं करना है, बाप का अपना फरज नहीं करना है, और पिर टीचर माँ और बाप तिन्हों का फरज आ है, कि देखें, बच्चिया किस संगती में जाता है, संगती करन चटता है, अगर कल संगती में उसको एक एक बात का पता होना चाहिए, जैसे CID होती है ना, माँ, बाप और टीचे बच्चे के उपर CID करें, कहां जाता है? मैं आती है, मेरा बच्चे जी बड़ा है, तसमीर आगा शाप कीता है, जब शुरू पीरी करनी थे, तब ही तुम कहां थे, तो पता लगया ना, कि संगती से एक आए जी, मैं भी लख जाये थे, मैं चाहता हूं शाप छोड़ दो, तो मैं छोड़ दो, जी, जरी जा काम करता हूं, वो संगत में छोड़े देते, जो संगत, ऐसे संगत में पढ़ना ने चाहिए, जो आप बुरा ही कितब ले जाए, अच्छी संगत में जाओ, तो यह जो मारा सत्संगती, सत्संगती का, या सत्संग का विश्य है, यह पूरी फिलासफी है, यह ग्यान मिलता है, बग्ति मिलती है, अवरे परभु खिलपा मिलती है, लेकिन इसके लावा यह तो है यह लेकिन और भी बाते हैं, जिसको आप बालन करना है, तो यह वास्ता में बच्चे को, जो बच्चे हमारे पसाता है, उसको मोती बिनाना है, तो मोती बिनाने के लिए तो उसको जब आया, तो यह अग तो मोती बनोगे, तो यह सफिं करना पड़ता है, तो सच्च शंक्यती जो ग merdi किमना करोड़भा, सचंक्यती मिल एकिया कुछ नहीं कार देती, तो खिख चर सेकती है, लेकिन इसी सच्च्